तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग urdu grammar का एक छोटा सा लेकिन बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है Homophones Confused Words. उर्दू में कहा जाता है mutasabihussaut alfaz या फिर hamawaz alfaz. क्या है ये Homophones Confused Words? नाम सुनकर आप लोग कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा, क्योंकि है ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा आसान। मैं आप लोगों को एक परसेंट भी कंफ्यूज नहीं होने दूंगी, एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से कंफ्यूजन क्लियर होगा और कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा। बस आप लोगों को अंत तक बिना स्किप किए वीडियो को देखना है और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझना है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि इस टॉपिक से urdu grammar का ये जो टॉपिक है ना, Homophones Confused Words यानी कि mutasabihussaut alfaz, ये है क्या चीज़ वो तो मैं आप लोगों को बताऊंगी। प्लस ये मैं बताना चाहती हूँ कि इस टॉपिक से हर साल एक क्वेश्चन पूछा जाता है, हर साल एक क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछना ही पूछना है। तो ये आप लोग अपने जहन में ये बात बिठा लीजिए कि इस साल भी आप लोगों के एग्ज़ाम में इस टॉपिक से एक क्वेश्चन पक्का है कि आएगा, ठीक है। इसीलिए इम्पोर्टेंट समझते हुए इस टॉपिक को मैं पढ़ा रही हूँ, ठीक है। इस साल भी क्वेश्चन पूछा जाएगा और पिछले साल किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था और किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है इस टॉपिक से, ये हर एक चीज़ मैं बहुत ही अच्छे तरीके से बताऊंगी। मतलब फुल्ली डिस्कस होने वाला है आज के इस टॉपिक के ऊपर, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक और ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ। अगर आप लोग urdu grammar का मेरा एक एक करके वीडियो देखते आ रहे होंगे तो आप लोगों ने गौर भी किया होगा और आप लोगों को पता भी होगा कि urdu grammar का एक ऐसा टॉपिक है जिसको अभी तक मैं नहीं पढ़ाई हूँ। ज़रा आप अपने दिमाग पर जोर डालिए और याद कीजिए कि urdu grammar का कौन सा ऐसा टॉपिक है जिसको मैं अभी तक नहीं पढ़ाई हूँ। ज़रा अपने दिमाग पर जोर डालिए तो सोचिए सोचिए वो कौन सा टॉपिक है जिसको मैं अभी तक, urdu grammar का आप लोग इतना सारा वीडियो देखते आ रहे हैं, वन बाई वन करके देखते आ रहे हैं, कौन सा ऐसा टॉपिक है जिसको मैं अभी तक नहीं पढ़ाई हूँ। चलिए अब मैं ही बता देती हूँ। वो टॉपिक का नाम है जीन्स। जी हाँ, अब इसको पहनने वाला जीन्स नहीं समझ लीजिएगा, जीन्स यानी कि जेंडर, ठीक है, मुज़क्कर मुअन्नस जो होता है ना, इसको मैं अभी तक नहीं पढ़ाई हूँ। और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि आप लोगों के एग्ज़ाम से दो नहीं तो तीन महीना पहले इसी टॉपिक पर वीडियो अपलोड होगा और इतना ज़बरदस्त, इतना धांसू, इतना धमाकेदार, इतना शानदार ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगी ना कि किसी भी लफ्ज़ को देखते ही आप लोग पहचान सकते हैं कि वो लफ्ज़ मुज़क्कर है कि मुअन्नस है। इसीलिए इतने दिनों से मैं urdu grammar का ये जो टॉपिक है मुज़क्कर मुअन्नस, इस पर वीडियो नहीं अपलोड की थी। बहुत जल्द अपलोड होने वाला है, बस आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार करें, सब्र रखें। पहले से ही मैं आप लोगों को बता दी ताकि आप लोग पहले से ही अपनी कुर्सी की पेटी बांध कर रखें, क्योंकि बहुत जल्द मौसम बिगड़ने वाला है। जी हाँ, बहुत जल्द जीन्स के ऊपर वीडियो अपलोड होगा, एकदम शानदार ज़बरदस्त ट्रिक बताऊंगी। मतलब उस एक वीडियो को देख लेने के बाद, उस एक ट्रिक को समझ जाने के बाद वो जो ट्रिक है ना आप लोगों के जहन में हमेशा के लिए बैठ जाएगी, मतलब हमेशा के लिए वो ट्रिक आप लोगों को याद हो जाएगा। और जिस एग्ज़ाम की अभी आप तैयारी कर रहे हैं ना, इस एग्ज़ाम में तो जिनसे क्वेश्चन पूछा जाता है नो डाउट आप लोग एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना बना कर आएंगे अगर उस ट्रिक को समझ जाते हैं तो, ठीक है। उसके बाद से वो जो ट्रिक है वो तभी भी काम आएगा जब आप आगे चलकर किसी बड़े लेवल के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि किसी भी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो मैं आप लोगों को बता दूँ उस लेवल तक भी जिनसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आगे चलकर भी वो ट्रिक काम आएगा आप लोगों को अगर किसी एंट्रेंस और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उर्दू सब्जेक्ट है तो आपका, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है वो वीडियो, बहुत जल्द अपलोड होगा और पहले से ही इसीलिए मैं आप लोगों को बता दी ताकि आप लोग पहले से ही अपनी कुर्सी की पेटी बांध कर रखें और जब वीडियो अपलोड हो तो मौसम बदल जाए, यानी कि लाइक शेयर करके मौसम बदल देना है, हर एक शख्स तक वीडियो को पहुँचाना है जब भी वीडियो अपलोड होगा, ठीक है। और इस वीडियो को भी शेयर करें ताकि हर शख्स को पता चले, ये इंफॉर्मेशन हर इंसान को पता चल जाए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। mutasabihussaut alfaz देख लें, इसी तरह लिखा जाता है mutasabihussaut alfaz, इसी को कहते हैं हम लोग hamawaz alfaz, इंग्लिश में कहते हैं होमोफोन्स या फिर Homophones Confused Words कहा जाता है। कंफ्यूजन वाला है टॉपिक, मतलब ये एक ऐसा वर्ड है जो कंफ्यूजन में डाल देता है इंसान को, इसीलिए इसको इसका नाम क्या दे दिया गया है, Homophones Confused Words, क्योंकि ये ऐसा वर्ड है जो कंफ्यूज कर देता है व्यक्ति को। समझते हैं mutasabihussaut alfaz या फिर hamawaz alfaz या फिर होमोफोन्स, ये जो वर्ड है ये क्या है। देखिए, वैसे अल्फाज यानी कि वैसे लफ्ज़, वैसे वर्ड जिनके तलफ़्फ़ुज़ में कोई फ़र्क नहीं, मतलब वैसे अल्फाज जिनके तलफ़्फ़ुज़ में कोई फ़र्क नहीं हो लेकिन तहरीरी और मानवी एतबार से उनमें फ़र्क होता हो। इसका मतलब क्या हुआ, ज़रा इसको और डीपली जाकर समझते हैं। वैसे लफ्ज़ जिनके तलफ़्फ़ुज़ में कोई फ़र्क नहीं हो, यानी कि जब उनको पढ़ा जाए ना तो एक जैसे पढ़े जाएँ, मतलब प्रोनाउंसिएशन में कोई फ़र्क नहीं हो, उनका आवाज़ सेम हो, लेकिन तहरीरी और मानवी एतबार से उनमें फ़र्क हो, लेकिन जब उनको लिखा जाए तो अलग अलग लिखा जाए और उनका माना अगर देखा जाए तो मानी भी अलग अलग हो, तो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं क्या, mutasabihussaut alfaz या फिर hamawaz alfaz. सबसे पहले आप लोग को उर्दू में समझ में नहीं आएगा, थोड़ा मैं इंग्लिश का हेल्प लेकर समझाने की कोशिश करती हूँ। इंग्लिश में आप लोग होमोफोन्स पढ़े होंगे, नहीं भी पढ़े होंगे तो कोई दिक्कत नहीं, मैं बता देती हूँ। बचपन में बहुत ज़्यादा हम लोग याद भी किए हैं थे, homophones are the word which have same pronunciation but but written form are different and the meaning of the words are also different. यानी कि वैसे वर्ड्स जो प्रोनाउंसिएशन में तो सेम हो, यानी कि जो पढ़ा जाए तो आवाज़ सेम निकले, लेकिन उनका स्पेलिंग जो है वो मतलब मैच ना करे, प्लस उनका जो वर्ड का जो मीनिंग है वो भी अलग अलग हो। जैसे कि इंग्लिश में एग्जांपल देकर समझाती हूँ, फिर मैं आप लोगों को उर्दू पर लेकर आऊँगी। देखिए एग्जाम्पल में है सी, एक ये सी मतलब देखना होता है और एक ये सी होता है एस ई ए, एक ये सी और एक ये सी, दोनों को पढ़ा जा रहा है तो देखिए तो आवाज़ सेम निकल रहा है ना। इसको भी क्या पढ़ा जाएगा सी, इसको भी पढ़ा जाएगा सी, दोनों को पढ़ने के दौरान आवाज़ सेम है, यानी कि प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ जो है ना वो सेम है, यानी कि इसको भी सी पढ़ा जा रहा है, इसको भी सी पढ़ा जा रहा है, लेकिन क्या तहरीरी और मानवी एतबार से ये एक जैसे है? नहीं। तहरीरी यानी कि लिखा गया है तो क्या इन दोनों का स्पेलिंग एक जैसा है? इसमें है एस ई ई सी, लेकिन इसमें है इस एस ई ए सी, यानी कि इनका स्पेलिंग एक जैसा नहीं है, अलग अलग है। प्लस मानी, इन दोनों का मानी देखिए, इस सी का मतलब होता है देखना, इसका मतलब क्या होता है देखना, और इसका इस सी का मतलब होता है समुद्र। तो देखिए मानवीय एतबार से भी इन दोनों में फ़र्क है, सिर्फ इनका जो प्रोनाउंसिएशन है ना, आवाज़, इनको जो पढ़ा जा रहा है वो सेम है सी सी, लेकिन लिखा अलग जा रहा है, यानी कि लिखने में फ़र्क है, प्लस मानी में भी फ़र्क है। इस सी का मतलब होता है देखना, इस सी का मतलब होता है समुद्र। तो इस तरह के लफ्ज़ क्या कहलाएंगे? Homophones कहलाएंगे। तो इंग्लिश में समझ में आ गया। अब यही फंडा आप लोग उर्दू में लेकर चले आइए। बस Homophones को उर्दू में क्या कहते हैं? mutasabihussaut. बस उर्दू में समझ लीजिए कि उर्दू के ऐसे अल्फाज जिनके तलफ़्फ़ुज़ यानी कि प्रोनाउंसिएशन, आवाज़ सेम हो, लेकिन तहरीरी और मानवीय एतबार से उनमें फ़र्क हो, यानी कि जब उनको लिखा जाता है तो उनका जो हर्फ है ना वो अलग अलग हो, यानी कि स्पेलिंग अलग अलग हो, प्लस मानी भी अलग अलग हो। जैसे कि देखिए यहाँ पर मैं एग्जाम्पल लिख दी हूँ, मिसाल मिसाल के तौर पर, यानी कि एग्जाम्पल के तौर पर ये है एक अकरब और ये भी है अकरब, दोनों को क्या पढ़ा जाएगा? अकरब ही पढ़ा जाएगा। इसको भी अकरब पढ़ेंगे, इसको भी अकरब पढ़ेंगे, दोनों का आवाज़ सेम निकल रहा है, यानी कि प्रोनाउंसिएशन सेम है, यानी कि दोनों को एक ही जैसा पढ़ा जा रहा है, अकरब अकरब, लेकिन क्या एक जैसा लिखा गया है ये दोनों? जूम कर ले अगर आप लोगों को नहीं दिखाई दे रहा होगा तो, हो सकता है धुंधला भी दिखाई देता है, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ाकर जूम कर सकते हैं। तो दोनों तो पढ़ा जा रहा है सेम, लेकिन क्या सेम लिखा गया है और क्या दोनों का मानी जो मतलब है एक ही है? जी नहीं, दोनों पढ़ा जा रहा है सेम, लेकिन ये जो अकरब लिखा गया है ये अलिफ से लिखा गया है और ये जो अकरब लिखा गया है ये आयन से लिखा गया है, अलिफ और आयन, ठीक है। यानी कि सिर्फ एक हर्फ का अंतर है, एक अक्षर का अंतर है, यहाँ पर अलिफ है और ये ऐन है। और देखिए यहाँ पर स्पेलिंग एक जैसा तो नहीं है, यानी कि स्पेलिंग यानी कि तहरीरी एतबार से इनमें फ़र्क है, प्लस मानी एतबार मानवीय एतबार से अगर देखा जाए तो भी इनमें फ़र्क है। इस अकरब का मानी यानी कि अलिफ वाले अकरब का मानी होता है रिश्तेदार। क्या कहते हैं? रिश्तेदार। अकरब का मानी क्या होता है? रिश्तेदार। रिश्तेदार, सगे संबंधी रिश्तेदार होते हैं ना, उसी को। तो इस अकरब का मानी क्या होता है? रिश्तेदार। और इस अकरब का मानी होता है बिच्छू। देखिए मानी में कितना फ़र्क है। अगर आप गलती से अलिफ वाले अकरब की जगह ऐन वाला अकरब लिख दिए तो सोचिए क्या होगा। इस अकरब का मानना होता है रिश्तेदार और इस अकरब का मानी होता है बिच्छू। रिश्तेदार की जगह बिच्छू आ जाएगा। इसीलिए बोला जाता है इस तरह के वर्ड को, इस तरह के अल्फाज को क्या कहते हैं हम लोग? mutasabihussaut alfaz या फिर hamawaz alfaz, इंग्लिश में Homophones, Confused Words, इसीलिए इसको कहते हैं क्योंकि ये इंसान को कंफ्यूज कर देता है इस तरह के वर्ड। ठीक है, तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक और बात, पॉइंट टू बी नोटेड, आप लोग देख सकते हैं बोर्ड पर, ज़रा गौर से देखें इसको। Point to be noted, point note करने वाली है। Do you know exactly the same question has given in your previous question paper. अगर विश्वास नहीं हो रहा है तो आप लोग प्रीवियस क्वेश्चन पेपर उठाकर देख सकते हैं, बिल्कुल यही क्वेश्चन पूछा गया था। अब क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में किस तरह से पूछा गया था वो मैं बता देती हूँ। देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, ये वाला दिया था, ये वाला लफ्ज़, ये वाला अकरब नहीं दिया था, ये वाला अकरब, एकदम यही वाला क्वेश्चन पूछा गया था। आप लोग क्वेश्चन पेपर उठा कर देखें अगर आप लोग के पास बुक क्वेश्चन पेपर है तो। यही वाला क्वेश्चन पूछा गया था, इसीलिए मैं यही वाला एग्जाम्पल भी ली हूँ। एन वाला अकरब उठाया था और बोला था अकरब का मानी क्या होता है। ऑप्शन में चार ऑप्शन देता है, आप लोगों को पता है, उसमें रिश्तेदार भी दिया था, फलाना ढिकाना जो भी दिया था दिया था, चार ऑप्शन, और उसी चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन में दिया था बिच्छू। तो आप लोगों को पता रहेगा तब ना। तो आप लोगों को कंफ्यूजन में आने से बचाने के लिए मैं बोर्ड को मिटाती हूँ और दस पंद्रह mutasabihussaut alfaz लिखती हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो, और एग्ज़ाम में जो आप लोगों को एग्ज़ाम में पूछने के चांसेस है वही मैं लफ्ज़ लिखूंगी। जैसे कि ये आप लोग के एग्ज़ाम में एग्जैक्टली यही सेम क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो इसी तरह के कुछ हैं अल्फाज जो कि मैं चुन चुन कर बहुत ही मेहनत से इकट्ठा की हूँ और चलिए बोर्ड पर लिखकर आप लोगों को समझाती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए फिर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, दस से पंद्रह ही अल्फाज होंगे जिसे आप mutasabihussaut alfaz बोले या फिर hamawaz alfaz बोले या फिर Homophones बोले, बात एक ही है, तीनों नाम में से कोई भी नाम पुकार सकते हैं, ठीक है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि जो आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछने के चांसेस है वही मैं लफ्ज़ लिखी हूँ बोर्ड पर, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछने के चांसेस है, ध्यान से देख ले और इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है। पहले ही मैं आप लोग को स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे रही हूँ, I hope आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, ठीक है, क्योंकि लिखूंगी बोर्ड पर तो फिर ज़रा रफ टाइप का दिखाई देगा, इसीलिए I hope आप लोग स्क्रीनशॉट ले भी लिए होंगे। चलिए फटाफट समझ लेते हैं। पहला जो hamawaz alfaz है, Homophones है, वो है इमारत, और एक होता है इमारत। एक अलिफ से इमारत लिखा जाता है, एक ऐन से इमारत लिखा जाता है।
ध्यान दें, दोनों को इमारत ही पढ़ा जा रहा है। क्या पढ़ रहे हैं हम लोग? इमारत ही पढ़ रहे हैं, यानी कि प्रोनाउंसिएशन, आवाज़ सेम है, लेकिन दोनों को क्या एक ही जैसा लिखा गया है? नहीं, इसको अलिफ से लिखा गया है, इसको एन से लिखा गया है। क्या दोनों का मानी एक है? नहीं। ये अलिफ वाले इमारत का मतलब होता है, मानी होता है अमीरी, और आयन वाले इमारत का मतलब होता है मकान, यानी कि दोनों के मानी में भी अंतर है और अक्षर यानी कि हर्फ में भी अंतर है, लिखावट में भी अंतर है। Then इसको आप लोग क्या बोलेंगे? mutasabihussaut alfaz. देखिए बाहर से थोड़ी सी आवाज़ें आ रही हैं, आप लोग उसको इग्नोर कीजिएगा और यहाँ पर फोकस कीजिएगा, ठीक है। ये दोनों का मानी अलग है, लिखा भी अलग गया है, इसमें अलिफ से इमारत है, ये ऐन से इमारत है, लेकिन दोनों पढ़ा जा रहा है सेम, यानी कि प्रोनाउंसिएशन सेम है। तो ये दोनों लफ्ज़ क्या कहलाएंगे? mutasabihussaut लफ्ज़ या फिर mutasabihussaut alfaz. लफ्ज़ का ही जमा होता है ना अल्फाज, तो ये दोनों अल्फाज क्या कहलाएंगे? mutasabihussaut alfaz या फिर hamawaz alfaz. नेक्स्ट देखिए, ये हो गया। दूसरा है आम। एक अलिफ के ऊपर मद जुड़कर आम लिखा जाता है और एक ऐन में अलिफ जुड़कर आम लिखा जाता है। ये वाला आम अलिफ से और ये वाला आम ऐन से, ठीक है। ये वाला जो आम लिखा जाता है, इस आम का मतलब होता है फल। क्या होता है? फल। आम एक फल है जो हम लोग खाते हैं, तो आम ये फल का नाम हो गया अलिफ वाले। लेकिन ये वाले आम का मतलब होता है हर जगह मिलने वाली चीज़, जैसे कि आप लोग सुने भी होंगे, ये तो आम बात है, यानी कि ये नॉर्मल बात है, हर जगह ये बात सुना जाता है, ये तो आम बात है, ये तो आम जगह है, यहाँ पर सभी लोग आते हैं, ठीक है। आम का मतलब होता है, ये आयन वाले आम का मतलब होता है हर जगह मिलने वाली चीज़, ठीक है। तो ये दोनों को पढ़ा जा रहा है सेम, इसको भी आम पढ़ा जा रहा है, इसको भी आम पढ़ा जा रहा है, लेकिन मानी में और लिखावट में अंतर है। फिर दोनों को क्या कहेंगे? mutasabihussaut alfaz, ठीक है। अगला देखिए, एक अलिफ से अबद होता है और एक ऐन से अबद होता है। दोनों को अबद पढ़ा जा रहा है, लेकिन क्या अबद एक जैसा लिखा गया है? नहीं, इसको अलिफ से लिखा गया है, इसको ऐन से लिखा गया है। इस अलिफ वाले अबद का मतलब होता है हमेशा। अबद का मतलब क्या होता है? हमेशा, अलिफ वाले अबद का। और ये ऐन वाले अबद का मतलब होता है बंदा। तो ये वाले अबद का मतलब हमेशा, ऐन वाले अबद का मतलब होता है बंदा। दोनों में मानी का और लिखावट का अंतर है, लेकिन पढ़ा जा रहा है सेम, प्रोनाउंसिएशन जो आवाज़ है वो सेम है। तो इस तरह के लफ्ज़ को क्या कहेंगे? Homophones, यानी कि mutasabihussaut alfaz. आगे बढ़ते हैं आज़म, और ये ये अलिफ है और फिर ऐन है, आज़म, और ये ऐन में अलिफ जुड़कर आ है और ज़म है। तो ये आज़म और ये आज़म दोनों का लिखावट में अंतर है और मानी में भी अंतर है। ये वाले आज़म का मतलब होता है बहुत बड़ा और ये वाले आज़म का मतलब होता है इरादा करने वाला। अगला देखिए आला और एक ये आला। ये आला का मतलब होता है बुलंद, अलिफ में जुड़कर, अलिफ में ऐन जुड़कर आ बनाया गया है, ठीक है। तो ये वाले आला का मतलब होता है बुलंद, यानी कि ऊंचाई, आप लोग सुने भी होंगे, ये तो आले दर्जा, आला दर्जा की किताब है, ठीक है, यानी कि आला का मतलब क्या होता है? बुलंद। और ये वाले आला का मतलब होता है औजार या फिर हथियार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसमें आला आप लोग पढ़े भी होंगे, इसमें आला में पढ़ाई हूँ urdu grammar में, वैसे नाम को कहते हैं जो औजार या फिर हथियार को जाहिर करे। तो आला का मतलब क्या होता है? औजार या फिर हथियार। दोनों को पढ़ा जा रहा है सेम, लेकिन लिखा गया है अलग अलग और मानी भी अलग अलग है, तो दोनों क्या हो जाएगा? mutasabihussaut alfaz. आगे बढ़ते हैं, आज और ये आज दोनों में अंतर है। ये अलिफ में अलिफ के ऊपर मत जुड़कर आ बनाया गया है आज, और ये ऐन में अलिफ जुड़कर आ बनाया गया है आज, तो दोनों में अंतर है मानी का भी। ये वाले आज का मतलब होता है मौजूदा दिन, यानी कि आज, आज मतलब मौजूदा दिन। लेकिन ये ऐन में अलिफ जुड़कर आ जो है ना, इसका मा, इसका मानी होता है हाथी का दांत। क्या कहते हैं? हाथी का दांत। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, ये क्वेश्चन पूछा गया है आप लोग के एग्जाम में। ये वाले आज का मतलब होता है मौजूदा दिन, आज का जो दिन है वो। लेकिन ये ऐन में अलिफ जुड़कर जो आज है ना, इसका मतलब क्या होता है? हाथी का दांत। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, अब पता नहीं कौन से साल में पूछा गया था, लेकिन पूछा गया था, याद रखिएगा। दोनों क्या है? mutasabihussaut alfaz है। आगे बढ़ते हैं, एक ये सदा होता है सीन से सदा, और एक स्वाद से होता है सदा। दोनों सदा पढ़ा जा रहा है लेकिन लिखा गया है अलग अलग। ये सीन से है, ये स्वाद से है। सीन वाले सदा का मतलब होता है हमेशा, और ये स्वाद वाले सदा का मतलब होता है आवाज़। ठीक है, सदा मतलब आवाज़, स्वाद, ध्यान रखिएगा। सीन और स्वाद एक हर्फ का अंतर हो जाता है तो मानी में चेंजेस आ जाती है। इसी वजह से उर्दू काफ़ी टफ होता है, मतलब थोड़ा सा का भी अंतर हुआ ना हर्फ में तो मानी तुरंत पलट जाता है, बदल जाता है। तो ये सीन से सदा का मतलब होता है हमेशा, और स्वाद से जो सदा होता है इसका मतलब होता है आवाज़। आगे बढ़ते हैं, सवाब। सवाब ये स्वाद वाला सवाब है और ये से वाला सवाब है, मतलब इसमें स्वाद का यूज़ किया गया, इसमें से का यूज़ किया गया। दोनों पढ़ा जा रहा है सेम, लेकिन लिखा गया है अलग अलग। स्वाद वाले स्वाब स्वाद वाले सवाब का जो मानी होता है वो होता है ठीक। सवाब का मतलब क्या होता है? ठीक। और ये जो से वाला सवाब लिखा गया है इसका मतलब होता है नेकी का बदला। आप लोग बहुत सारे लोगों के ज़बान से सुने होंगे, लोग बोलते हैं कि तुम नमाज़ पढ़ो सवाब मिलेगा, लोगों की मदद करो सवाब मिलेगा। तो सवाब का मतलब क्या? नेकी का बदला। आगे बढ़ते हैं, एक ये सलाह होता है स्वाद से सलाह, और एक ये वाला सलाह होता है सीन से सलाह। ठीक है, ये जो स्वाद से सलाह का लिखा जाता है ना, इसका मतलब होता है मशवरा, जैसे कि सलाह मशवरा कर लेते हैं, तो सलाह और मशवरा, सलाह बोलिए फिर मशवरा बोलिए, बात एक ही है। तो ये स्वाद वाले सलाह का मतलब होता है मशवरा। लेकिन अगर गलती से आप ये वाले स्वाद वाले सलाह के जगह सीन वाला सलाह लिख दिए ना, तो फिर मानी में परिवर्तन आ जाएगा। सीन वाले सलाह का मतलब होता है हथियार। देखिए कितना बदलाव आया। अगला लफ्ज़ है सिमत। ये सीन से सिमत है और ये स्वाद से है सिमत। इस सिमत का मतलब होता है जानिब या फिर तरफ। आप लोग सुने होंगे, चलो इस सिमत चलते हैं, इस सिमत चलते हैं, यानी कि इस तरफ चलते हैं या फिर इस जानिब चलते हैं। तो ये सीन से सिमत वाला का मतलब होता है जानिब या फिर तरफ। लेकिन स्वाद से जो सिमत होता है ना, इसका मतलब होता है खामोशी। क्या होता है? खामोशी।
अमल और ये अमल, ये ऐन से अमल है, ये अलिफ से अमल है, दोनों का प्रोनाउंसिएशन सेम है, आवाज़ सेम है, लेकिन मानी अलग अलग है, लिखा भी अलग गया, ये ऐन से लिखा गया, ये अलिफ से लिखा गया। ऐन वाले अमल का मतलब होता है काम, तुम इस पर अमल करो, सुने होंगे ना आप लोग, तुम इस पर अमल करो यानी कि इस पर काम करो। तो अमल का मतलब, ऐन वाले अमल का मतलब होता है काम। अगर गलती से ऐन वाले अमल की जगह अलिफ लिख दिए अमल, तो फिर मानी में परिवर्तन आ जाएगा। अलिफ वाले अमल का मतलब होता है उम्मीद, ठीक है। कलब, ये ये वाला जो काफ है, मैं क्या कर दी इसको, अच्छा से लिख दूँ, ये इस तरह से एक कलब लिखा जाता है और एक इस तरह से कलब लिखा जाता है। ये वाले कलब का मतलब होता है दिल। मिर्ज़ा गालिब की गज़ल है, कल्ब व जाम में हुस्न की गहराइयाँ रह जाएगी, तो वह सूरज है कि तेरी परछाइयाँ रह जाएगी। तो दिल व जाम में हुस्न की, दिल व जां या फिर कल्ब व जां, बात तो एक ही है ना। तो कल्ब, कल्ब का मतलब क्या होता है? दिल, ठीक है, याद रखिएगा। और ये जो काफ वाला कल्ब है ना, दोनों तो काफ़ी है, लेकिन ये वाला जो काफ है इसका मतलब होता है दिल, और ये वाला जो काफ है इसका मतलब होता है कुत्ता, ठीक है। अब ज़रा सोचिए, ये वाले कलब के जगह <laughs> ध्यान दे, ये वाले काफ की जगह अगर आप लोग ये वाला काफ लिख दिए तो दिल के बदले क्या पढ़ा जाएगा? कुत्ता पढ़ा जाएगा। कसर, और ये होता है कसर, ये वाला काफ है इसमें और इसमें ये वाला काफ है। आप लोग देख सकते हैं ये वाले कसर का मतलब होता है महल और ये वाले कसर का मतलब होता है कमी या फिर हिस्सा। आप लोग सुने होंगे, लोग कहते हैं कि इस काम में एक भी कसर नहीं होना चाहिए। कसर मतलब क्या? कमी। तो वो कौन वाला कसर कहते हैं? ये वाला कसर, और ये कसर का मतलब होता है महल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नाला, नाला और नाला, देखिए इसमें लाम में अलिफ जुड़कर ला है और इसमें लाम में हे जुड़कर ला है। नाला इसको भी पढ़ा जाएगा, नाला इसको भी पढ़ा जाएगा, लेकिन इस नाला का मतलब होगा नदी और इस नाला का मतलब होता है फरियाद। एक गज़ल है, शायद मिर्ज़ा गालिब की है, कि मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्ता ही खुल गया, बुलबुलें सुनकर मेरे नाले गज़ल ख्वाह हो गई। ठीक है, यानी कि मेरे नाले, मेरी फरियाद जो है ना, सुनकर बुलबुलें गज़ल ख्वाह हो गई। नाला का मतलब क्या होता है? फरियाद। आगे बढ़ते हैं, लास्ट जो है हिज्र, और एक होता है हिज्र, इसमें छोटी हे है हिज्र और इसमें हे है, इस ये वाला हिज्र, दोनों में अंतर है ना। तो इस वाले हिज्र को कहते हैं जुदाई, मतलब इस वाले हिज्र का मतलब क्या होता है? जुदाई, और इस वाले हिज्र का मतलब होता है पत्थर। दोनों में अंतर है। हिज्र मतलब जुदाई, यानी कि ब्रेकअप हो जाता है, ठीक है, गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का ब्रेकअप, ठीक है, उस वो वाला हिज्र समझिए कि ये है, ठीक है। तो ये हिज्र का मतलब क्या होता है? जुदाई, और इस हिज्र का मतलब होता है पत्थर। जुदाई का मतलब सिर्फ ब्रेकअप ही नहीं, मतलब जुदा हो गए हैं, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं कि सिर्फ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का ही जुदाई होगा, ठीक है। एक माँ से उसका बेटा जुदा हो जाता है, एक माँ से उसकी बेटी जुदा हो जाती है, ठीक है। तो जुदाई की जगह आप अगर आप हिजर बोलते हैं तो भी चलेगा, क्योंकि हिजर का मतलब भी होता है जुदाई, और ये ये वाले हिजर का मतलब होता है पत्थर, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा हर एक एक पॉइंट। ये टोटल mutasabihussaut alfaz थे। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। देखिए अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर करें, शेयर हो सके तो जितना ज़्यादा करें, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास स्टेटस वगैरह लगा दें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और मैं उम्मीद करती हूं आप सभी लोगों से कि mutasabihussaut यानी कि इस टॉपिक से अगर आप लोग के एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन पूछता है तो आप लोग छोड़कर नहीं आएंगे, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन का आंसर सही सही बनाकर आइएगा, ठीक है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।